नमस्कार दोस्तों, मैं uday lad फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन में। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, भारतवर्ष का सबसे सस्ता अगर कोई व्यवसाय हो तो उसका नाम है दोस्तों मुर्गी पालन। आज इस विकट परिस्थिति में सबसे सपोर्टिव अगर कोई व्यवसाय होगा तो दोस्तों उसका नाम है मुर्गी पालन। भारतवर्ष में यह वीडियो देखने वाले व्यूअर्स दोस्तों भारतवर्ष के हर राज्य को बिलोंग करते हैं, यानी कि वीडियो देखने वाला व्यूअर जम्मू जम्मू कश्मीर का हो सकता है, या आप दिल्ली से हो सकते हैं, पंजाब हरियाणा से हो सकते हैं, आप राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा या उसके साथ दोस्तों दिल्ली, उत्तर प्रदेश, उत्तरांचल यानी उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उसके साथ ही दोस्तों असम, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल या अरुणाचल, सिक्किम, नागालैंड, मिजोरम, यानी आप भारतवर्ष के किसी भी कोने में आप रह सकते हैं। लेकिन दोस्तों आज का सवाल सबसे इंपॉर्टेंट यह है कि आप अगर किसी भी स्टेट में रहते हो, किसी भी तहसील में या जिले में, तो आपके एरिया में आपको कौन से मुर्गी का चुनाव करना है। आपने वैसे तो व्यवसाय के रूप में मुर्गी पालन को अपनाया है, लेकिन मुर्गी पालन के व्यवसाय को अपनाते हुए आपको कौन सी ब्रीड का चुनाव करना है, यह सबसे इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों। कोई कहेगा RIR हमारे एरिया में अच्छे है, अच्छी है, कोई कहेगा डबल एफ जी अच्छी है, कोई कहेगा क्वायरल, तो कोई कहेगा सोनाली, कोई कहेगा जो है दोस्तों बीबी 300 नाम की मुर्गी, कोई कहेगा व्हाइट लेग हॉर्न, यानी कि मुर्गी की असंख्य प्रजातियां हैं और इन प्रजातियों में आपको सुटेबल होने वाली मुर्गी किस तरह से चुनी जाए। आप नए मुर्गी पालक हो या आपको मुर्गी पालन से लाखों का मुनाफा कमाना है तो मुर्गी के ब्रीड का चुनाव करने के लिए कौन सी बातों को ध्यान में रखना पड़ता है, इसलिए यह वीडियो शुरुआत से लेके अंत तक देखिए। आज का यह वीडियो, यह जानकारी दोस्तों आपके लिए इतनी महत्वपूर्ण है कि इस जानकारी को लेके अगर आपको मुर्गी पालन की कोई भी जानकारी नहीं होगी तो आप मुर्गी पालन में ज्ञान वर्धन करके सक्षमता से मुर्गी के ब्रीड का चुनाव कर सकोगे। इसीलिए दोस्तों यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखिए। देखने के बाद आपको यह वीडियो अगर पसंद आता है तो जरूर इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा मेरे किसान भाई, मुर्गी पालक भाइयों तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का भी इस्तेमाल करके वीडियो की लिंक शेयर कर सकते हो।
ताकि मेरे भारतवर्ष के हर नागरिक को, हर मुर्गी पालक भाई को, हर बेरोजगार युवा को मदद हो सके। क्योंकि अगर आप आगे बढ़ेंगे तो दो, दोस्तों देश अपने आप आगे बढ़ेगा, इसलिए वीडियो शेयर करना चाहिए। और रही बात दोस्तों सब्सक्राइब की, तो सब्सक्राइब करना बेहद आसान और महत्वपूर्ण है दोस्तों, तो ही आपको अगला वीडियो मिलेगा। इसके लिए आपको वीडियो की दाईं तरफ निचली साइड को आने के बाद जो लाल निशान दिखता है वह निशान है दोस्तों सब्सक्राइब का, उसको टच करने के बाद आपको कलर चेंज होते हुए दिखेगा और बगल में एक घंटी आएंगी, उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर देंगे तो आपको आने वाली हर इंफॉर्मेशन जानकारी समय समय पर मिल सकेगी, जिससे दोस्तों आपके सामने आपत्ति आने से पहले ही आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा, ताकि आपका व्यवसाय फलेगा फूलेगा और लाखों का मुनाफा आपको प्राप्त करके दे सकेगा। और आपके मन में कोई समस्या, दिक्कत, तकलीफ, आपत्ति या कोई भी सवाल हो तो आपका यह दोस्त आपसे गुजारिश करता है कि आप आपकी समस्या मुझ तक भेजिए। आपके आने वाली हर समस्या जैसे ही कमेंट्स बॉक्स में आ जाएगी दोस्तों, उसका सॉल्यूशन अगले वीडियो के साथ आपको दिया जाएगा। लेकिन यह सॉल्यूशन देखने के लिए कृपया सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल कर दीजिए। तो देखिए दोस्तों, व्यवसाय में व्यवसाय की बात करेंगे तो दोस्तों मुर्गी पालन के व्यवसाय का कोई भी सानी नहीं है। आज दुनिया में 20 से लेकर 30% तक जनसंख्या इस व्यवसाय पर निर्भर हो चुकी है। आने वाले समय में, आने वाले सालों में, आने वाले दशकों में मुर्गी पालन का व्यवसाय आपको अनगिनत संभावनाओं का स्रोत दिखाई देगा। लेकिन ऐसे में आपके मन में सवाल आता है कि मैं मुर्गी का चुनाव कौन सा करूं? क्या मेरे लिए RIR मुर्गी सही रहेगी? क्या मेरे लिए डबल एफ जी सही रहेगी? क्या मैं क्वायरल का चुनाव करूं? नहीं नहीं, बीबी थ्री हंड्रेड अच्छी है, नहीं व्हाइट लेग और ना अच्छी है, नहीं मैं देसी मुर्गी पालन ही करता हूं। दोस्तों अनगिनत सवालों के लेकर, लेकर कभी भी व्यवसाय आपका फल और फूल नहीं सकता। इसलिए दोस्तों मुर्गी पालन के व्यवसाय को चुनते हुए मुर्गी की ब्रीड चुनने के लिए नीचे जो मुद्दे, जो बारीक बातें आपको बताई गई उनका आप टोटल सार समझिए, आपके मन में विचार विमर्श कीजिए और उसके बाद आप एक सही और अच्छी ब्रीड का चुनाव कर लीजिए। तो दोस्तों जो बिंदु है मैंने नीचे बताए दोस्तों, उनको सही तरीके से समझ लीजिए और कोई कंफ्यूजन होगा तो कमेंट्स बॉक्स में लिखकर भेजिए। तो बात क्रमांक एक दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि मार्केट। कोई भी व्यवसाय चुनने से पहले, कोई भी व्यवसाय का सिलेक्शन करने से पहले उस व्यवसाय के लिए मार्केट कैसी है देख लीजिए दोस्तों। आप यहां मार्केट की बात करेंगे तो मुर्गी पालन को तो मार्केट है दोस्तों, कल थी आज ही और आने वाले समय में बढ़ती ही जा रही है। लेकिन आपको जिस मुर्गी के ब्रीड का चुनाव करना है असल में जहां आप माल बेचने को जाएंगे, कल आप देसी मुर्गी के या कौन सी भी मुर्गी के अंडे बेचेंगे, उसका चिकन बेचेंगे, चूजे बेचेंगे, लेकिन क्या असल में आपके पास जो मुर्गी है उसके लिए वहां मार्केट अवेलेबल है? यानी कि यूपी में अगर वहां पर मुर्गी जो अंडा सेल आउट हो सकती है उसमें देसी मुर्गी है, आरआर है, सोनाली है, लेकिन ऐसी ही मार्केट राजस्थान में हो सकती है क्या? नहीं, तो राजस्थान में तो कड़कनाथ चलेगी। यानी कि हर जिला, हर राज्य अलग मुर्गी के ब्रीड के लिए दोस्तों आपको यहां पर जो है दोस्तों सूचक इशारा कर रहा है। इसका मतलब क्या है कि आपको आपका जो एरिया है, गांव देहात, नगर निगम या जिला तहसील राज्य, आपके मार्केट में किस मुर्गी को सबसे ज्यादा वहां पर दोस्तों पसंद किया जाता है और कौन सी मुर्गी का अंडों का प्रोडक्शन वहां पर दोस्तों सबसे ज्यादा सेल आउट हो सकता है, पहले जान लीजिए, परख लीजिए, समझ लीजिए। यानी कि आपके सामने समस्या खड़ी होने से पहले ही आपके सामने वहां पर सॉल्यूशन आ सकेगा दोस्तों और आप 100% वहां पर सफल हो सकेंगे। इसलिए दोस्तों मुर्गी के ब्रीड का चुनाव करने से पहले आपको जहां पर माल सेल करना है ना, वहां पर देख लीजिए कि उस मुर्गी के ब्रीड को क्या असल में वहां पर मार्केट है। अगर इसका जवाब हाँ में मिले तो कोई दिक्कत नहीं, उस ब्रीड का चुनाव करना आपके लिए सही रहेगा। उसके बाद का दोस्तों पॉइंट नंबर टू यानी कि बिंदु क्रमांक दो, सबसे इंपॉर्टेंट यह भी बात है दोस्तों कि आप जो फार्म डाल रहे हैं वह कौन सा डाल रहे हैं या फार्म कौन सा डालना चाहिए। तो दोस्तों फार्म होते हैं ज्यादा से ज्यादा तो दो तरह के। आपको अंडों के अंडों को बेचने के लिए लेयर फार्म डालना है या चिकन को बेचने के लिए पोल्ट्री फार्म डालना है, ये सोच लीजिए दोस्तों कि आपको करना है किसमें व्यवसाय। व्यवसाय murgipallan में करेंगे, लेकिन अंडों के लिए अगर आप लेयर फार्म डाल रहे हैं तो दोस्तों मुर्गियां अलग है, क्योंकि अंडों का प्रोडक्शन ज्यादा जो मुर्गियां है उनका नाम है दोस्तों व्हाइट लेग हॉर्न है, उसके साथ बीबी थ्री हंड्रेड है, आर आई आर है दोस्तों। यह सभी मुर्गियां अंडों के लिए जानी जाती है। यानी इन इन मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन दोस्तों 260 से लेकर 300 या 300 से ऊपर भी जाता है। जिस मेरे मुर्गी पालक भाई को अंडों को अंडों के प्रोडक्शन के लिए मुर्गी चुनना है, ब्रीड चुननी है, उसने उचित मुर्गी मुर्गियों को चुनना पड़ेगा, जिसमें कि white leg horn, R I R, B B three hundred और इन सरी की मुर्गियों का आप चुनाव कर सकते हैं दोस्तों। लेकिन इनमें से कौन सी ब्रीड को आपको जहां माल सेल करना है वहां डिमांड है दोस्तों, देखकर ही आप मुर्गी के ब्रीड का चुनाव कर दीजिए। नहीं तो आप जिस मुर्गी को ला रहे हैं उसका अंडों का प्रोडक्शन तो ज्यादा है, लेकिन असल में उसके अंडों को मार्केट में डिमांड ही नहीं है, तो वह ब्रीड हमारे लिए लाभदायक नहीं रहेगी।
और चिकन का आपको वहां पर सेल करना है तो किस मुर्गी का चिकन है, उस चिकन को क्या टेस्ट है और उस चिकन में वह मुर्गी कितनी स्पीड से आप, आप उसकी बढ़ोतरी कर सकती है, यह भी देखना पड़ेगा। जैसे कि मुर्गी के ब्रीड का चुनाव करते हुए अगर आप वेट वहां पर गेन करने की बात करेंगे, यानी स्पीडली वेट वहां पर बढ़ाना होगा, वजन बढ़ाना होगा, तो उसमें डबल एफ जी अच्छी है, उसके साथ dp cross मुर्गी यह भी अच्छी है दोस्तों। यानी कि ये जो मुर्गी है दोस्तों, आपका पहले पर्पज वहां पर फिक्स कर लीजिए, आपको मुर्गी पालन में क्या करना है, लेयर का फार्म डालना है अंडों के लिए या चिकन का फार्म डालना है दोस्तों। अगर ये आपका पॉइंट क्लियर हो गया तो आप मुर्गी के ब्रीड का चुनाव अच्छा खासा कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके सामने आती है एक बात की अंडों के लिए, तो दोस्तों white Leghorn B B three hundred R I R यह मुर्गी अच्छी है, और चिकन के लिए दोस्तों डबल एफ जी और dp cross यह मुर्गियां बहुत अच्छी है दोस्तों। लेकिन आपके मन में यह सवाल है कि नहीं मैं अंडों के लिए और चिकन के लिए दोनों इकट्ठा करना चाहता हूं, तो दोस्तों यहां पर आपको सोचना पड़ेगा कि कौन सी मुर्गी है कि जिसका अंडों का प्रोडक्शन भी अच्छा है और उसका वेट भी अच्छा बढ़ता है। तो दोस्तों ऐसे में आपको डबल एफ जी अच्छा पर्याय उपलब्ध करके देती है। और उसके साथ हर एक राज्य में अलग मुर्गी, जैसे कि सेमी, सेमी क्रॉस में हम देखेंगे दोस्तों, यानी सेमी देसी मुर्गी में तो सोनाली नाम की मुर्गी अंडों के लिए भी अच्छी है दोस्तों और चिकन के लिए भी अच्छी है। और कड़कनाथ मुर्गी का अंडों का प्रोडक्शन थोड़ा कम है, लेकिन इसका जो डिमांड और सप्लाई रेशियो बहुत दोस्तों उसमें गैप है, इसलिए कड़कनाथ और देसी मुर्गी का भी चुनाव इसमें बहुत सही रहेगा। उसके बाद पॉइंट नंबर तीन दोस्तों, यह भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपको फीड का होने वाला खर्चा। असल में आपके पास जो मुर्गी है उसका अंडों का प्रोडक्शन बहुत अच्छा, वो चार महीने में एक किलो से ज्यादा उसका अगर वजन होता भी होगा दोस्तों, तो भी वह मुर्गी तब तक हमारे लाभदायक नहीं होगी जब तक उसका फीड का खर्चा हम नहीं निकालेंगे। नहीं तो लागत हो जाएगी लाख डेढ़ लाख की और वहां पर मिलने वाली राशि हो जाएंगी सिर्फ लाख रुपए दोस्तों, यानी डेढ़ लाख रुपए आपका खर्चा और लाख रुपए की आमदनी। तो ऐसे में आपको वहां पर देखना पड़ेगा कि फीड का खर्चा कितना है, कौन सी मुर्गी कम से कम फीड में ज्यादा से ज्यादा अंडे देती है, कौन सी मुर्गी कम से कम फीड में ज्यादा से ज्यादा खुद का वजन बढ़ा सकती है। ऐसे सभी बिंदुओं को आप पॉइंट आउट कर लीजिए। आप नए मुर्गी पालक हो, पुराने हो, दिक्कत नहीं है, जब तक आपके सामने ये जो ऊपर समस्याएं बताई जा रही है उनका सॉल्यूशन नहीं निकलेगा तब तक आप सफल होने का सवाल ही नहीं वहां पर पैदा होता दोस्तों। यानी कि आपको सफल मुर्गी पालन करना है तो आप जितना कम दोस्तों फीड का कॉस्ट कर सकेंगे तो ही सफल हो सकते हैं। और इसमें आपको देखना है फिर ऐसी कौन सी मुर्गी है कि जो कम से कम फीड के खर्चे में हमें ज्यादा से ज्यादा एक तो अंडे और ज्यादा से ज्यादा वहां पर चिकन का जो है प्रोडक्शन यानी वेट गेन, वजन बढ़ाकर दे सकती है, तो ही आप मुर्गी की सफलता से ब्रीड का चुनाव कर सकते हो।
उसके बाद पॉइंट नंबर फोर जो कि आखिरी पॉइंट है दोस्तों कि मुर्गियों पर आने वाली बीमारियां। दोस्तों असल में आपका फार्म कितना बड़ा है, आप कितना बड़ा मुर्गी पालन कर रहे हैं, लेकिन इससे सबसे बड़ी बात एक है दोस्तों कि आपके लिए RIR अच्छी है, डबल एफ जी अच्छी है, सभी बातें ठीक है। यह मुर्गी फला फला मुर्गी बहुत अंडों का प्रोडक्शन देती है, फला फला मुर्गी का वजन बहुत स्पीडली बढ़ता है, लेकिन क्या वह मुर्गी आपके एरिया में सूट हो सकती है? नहीं तो पंजाब की मुर्गी आप देखेंगे तो छत्तीसगढ़ में सूट नहीं हो सकती, गुजरात की मुर्गी पंजाब में सूट नहीं हो सकती है, सिर्फ देसी मुर्गी छोड़ के दोस्तों। इसलिए आपको देखना पड़ेगा वहां पर कि आप जो मुर्गी के ब्रीड का चुनाव कर रहे हैं वह मुर्गी आपके एरिया में क्या सूट हो रही है, क्या उसका रेजिस्टेंस पावर अच्छा है, क्या उसकी रोगों के खिलाफ लड़ने की क्षमता अच्छी है, और अगर वह मुर्गी मॉर्टेलिटी रेट उसका कितना, यह भी आपको देखना पड़ेगा। साल भर में उसके बीमारियों पर होने वाला खर्चा कितना है, मेडिसिन का खर्चा कितना है, और सौ मुर्गियां संभालने के बाद ऐसी कौन सी वह ब्रीड है कि जिसमें सबसे कम मॉर्टेलिटी हो सकती है। दोस्तों ऐसा जब आपको जवाब मिलेगा दोस्तों तो ही आप सफल मुर्गी पालक बन सकते हैं और सही ब्रीड की मुर्गी का चुनाव कर सकते हैं। तो यह थे दोस्तों वह चार सबसे बड़ी बातें कि जिन सवालों के जवाब लेकर आप सही ब्रीड का चुनाव कर सकते हो। लेकिन एक बात यहां पर जान लो दोस्तों कि इन सभी चारों भी सवालों का एक ही जवाब है दोस्तों। आप मार्केटिंग का देखेंगे तो देसी मुर्गी की मार्केट कल थी, आज है और आने वाले कल में रहेगी। फीड के खर्चे में देसी मुर्गी को जो फीड का खर्चा सबसे कम लगता है, आने वाली बीमारियां सबसे कम होती है, और साथ ही में दोस्तों अंडों का प्रोडक्शन दूसरी मुर्गियों से कम भी हुआ तो भी मिलने वाला मार्केट में रेट ज्यादा होने के कारण इससे मिलने वाला मुनाफा भी सबसे ज्यादा होता है। चिकन की बात करेंगे तो वेट थोड़ा कम से बढ़ता है, देर से बढ़ता है, लेकिन इसके चिकन को इतनी डिमांड है दोस्तों कि दूसरी मुर्गी किलो की भी होगी तो भी इसका आधा किलो का रेट उसके हिसाब से बैठ जाएगा दोस्तों। इसलिए आपको यहाँ पर सोचना होगा कि मुर्गी पालन का व्यवसाय चुन, चुनने से पहले ये चार बिंदु, चार बातें आप ध्यान में रख लीजिए और ब्रीड का चुनाव कर दीजिए दोस्तों। आपको देसी मुर्गी पालन करने के लिए तो बहुत मैं आश्वस्त करता हूं, लेकिन आपको देसी मुर्गी पालन नहीं करना है तो दोस्तों आपके लिए RIR double F G, white leg horn BB three hundred, इनमें से कौन सी मुर्गी सही रहेंगी। लेकिन उससे पहले अंडों का आपको करना है यानी लेयर फार्म डालना है या आपको चिकन का करना है, मीट फार्म डालना है, यह देख लीजिए दोस्तों, तो ही आप सफल हो सकते हैं। तो दोस्तों ऐसा था यह पूरा वीडियो कि जो मुख्य चार सवाल थे आपके मन में आने वाले, इन चारों सवालों को लेकर आप मुर्गी के ब्रीड का चुनाव करेंगे तो आप कभी भी दोस्तों असफल नहीं हो सकते।
और आप समय से पूर्व निश्चित लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हो। तो दोस्तों आपके व्यवसाय के लिए बेस्ट ऑफ लक और शुभकामनाएं। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। पसंद आया होगा तो जाते हुए एक लाइक तो बनती है, जरूर कीजिए। सब्सक्राइब आपका रहा होगा दोस्तों तो वीडियो की दाईं तरफ निचली साइड को आकर दिखने वाला लाल निशान उसको टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में घंटे आएंगे, उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन करेंगे ताकि आपको आने वाला हर वीडियो मिल सके। और आपसे शेयर हर बार रहता है दोस्तों, हर मेरे किसान मित्र तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो दोस्तों ऐसा था पूरा वीडियो, पसंद आया होगा तो यह वीडियो लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में आपकी समस्याएं लिखकर भेज दीजिए। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त uday lad आप सभी के चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन में आपको सदैव मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का तहे दिल से बहुत बहुत आभार।